जाएंगे सूजी का हलवाई श्टाइल में मिठाई बनाना बहुत ही सिंपल है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिये मेरा न्यू चैनल है तो यहां पर मैंने कढ़ाई लिया है कढ़ाई में हमने डाला है एक चम्मस घी तो हमें हमें डाल देंगे सूजी हमारे जो हैं घी गरम थे यहां पर हमें सूजी डालकर और दो मिना तक भून लेना है बहुत ही फटा-फट यह मिठाई बनकर रेडी हो जाती है अब भी इसे बना कर बहुत ही सिंपल तरीके से और खा सकते हैं अपनी मन पसंद चीजे इसमें डालकर तो इसे ज्यादा जलाना भी नहीं है और इस तरह से थोड़ा हालका सा कलर चेंज हो जाए तो इसे हम प्लेट में ट्रंसपर करेंगे प्लेट में निकालेंगे इसे प्लेट में निकालेंगे चांब चम्मच की मदशने तो यहां पे में चासनी बनाँगी तो चासनी बनाने के लिए यहां पे आदा गिरास पानी एड़ किया हैं और इसमें डाल देंगे शक्कर, देड़ कव सक्कर, आप अपने हिसाब से कम ज्यादा मीठा कर सकते हैं, और इसे तारवाली चासिनी तैयार करेंगे, तो देखिए हमारे चासनी अच्छे से पक चुके हैं और यह देखिए एक तम तारवाली चासनी बन गई है, अब इसमें हम सोजी एड करेंगे, जो हमने भूनकर रखा था, और इसे मिक्स कर देंगे, इसमें डाल देंगे नारेल, जो हमने कदू कस करके रखा था, इसका टेस्ट अच्छा आता है मिठाई में, और इसे अब हम सेट करेंगे, गेस बंद कर देंगे, तो यहाँ पर हम, यहाँ पर अगर आपके पास कंटीनर है, तो इसमें बहुत कर सकते हैं तो यहां पर मैंने बहुत जल्दी जल्दी सेट किया है क्योंकि यह जो है ना चास्मी में जोर मैंने यह सूजी डाला था तो जल्दी जल्दी गाढ़ा कर देता है तो फिर हमारे बरफी नहीं बनते तो इसलिए मुझे जल्दी जल्दी सेट करना पड़ा तो यहां पर मैं बर्फी को कट कर लूँगी और यह सेड भी हो चुका है तो इस तरह से आप अपने हिसाब से कोई भी शेफ दे सकते हैं कि बहुत ही आसानी है बनाना इसे और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है तो यहां पर मैंने दो कट लगाया हैं और यहां पर एक लगा देती हूं और यह हो चुका है इसे मैं कैसी लगा हमारी रेस्पी आप लोग को में जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, सेर कर दें, माई न्यू चैनल है ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, आप लोग बहुत ही कम वीडियो देखकर चले जाते हैं आधा दूरा छोड़के तो इसा ना करें